कि दंदादन धाम में ब्राजमान है यह है अवसर जो इस समय आप लोगों को प्रात्त है यह तैसे प्रात्त हुआ कौन से पुन्य का सुपरिनाम है कौन से शुकृत का फल है कौन सा वह बैदिक स्मार्त तर्म है जिसके परिणाम स्चुरू ब्रंदावन में प्रभेश हुआ कि इसका कोई उप्तर नहीं किसी देद की रिचा में किसी स्मृति के प्रमान में अथवा पुराणों में अथवा अन्यान धर्म व्रंथों में आएसा कोई उन्य कर्म नहीं बताया गया जिसका यह परिणाम हो कि कोई व्यक्ति ब्रंदावन पहुंच जाए क्योंकि ब्रंदावन धाम ऐसा धाम है जिससे परे कुछ नहीं है कि इतने मात्र से संतोष कर लेना परियाक्त नहीं है कि ब्रंदावन क्या है यह समझना होगा क्या यह वही ब्रंदावन है जिसका स्थान भगवान ने अथ्वा महापुरुशों ने सरवोच्च माना है और क्या हम ऐसे वुन्दावन में कभी या दर्तमान काल में पहुचे है यह प्रश्ण है कॉमन सेंस साधारन बुद्धी से यह बात प्राइवेट तौर पर समझ में आती होगी कि बैं सरवोच्य स्थान में हम पहुच गए यह बात कुछ समझ में आती नहीं या तो यह सरवोच्य स्थान नहीं है और या तो हम उसमें पहुचे नहीं है या तो फुर दोनों नहीं है यह स्थान भी सरवोच्य नहीं है और हम पहुचे भी नहीं है कि इन तीन में कोई न कोई बात अवश्य है क्योंकि हम लोगों का experience अनुभों कहता है कि हम जैसे अपने और पूर्वस्थानों में थे हमारे कोई विकार हमारे कोई आनमदादी के अनगों में अंतर नहीं आया आया अगर तो इतनी कम मात्रा में आया कि हम यह नहीं महसूस कर सकते यह वो धाम है जहां ब्रह्मादिकों का प्रवेश नहीं है जहां यद्बांचयाश्नीर लगना अचरत्तपो महालक्ष्वी का प्रवेश भी नहीं है तो पता लगाना है कि यह गड़वड़ी हमारे अंदर है या धाम के अंदर है या दोनों के अंदर है तो कि गड़वड़ी जब तक पकड़ में नहीं आएगी तब तक बात बनेगी नहीं आप लोगों में से बहुत से लोग इस बर्तमान बुंदावन में कई बार आ चुके हैं प्रवेश ही नहीं किया यहां रहे हैं एक दिन दो दिन एक महीना दो महीना साल दो साल ऐसे लोग भी बैटे हैं बहुत से किन्त उनका दिप्तिकत अनुहों कुछ और कहता है जब वो शास्त्रों को पढ़ते हैं रसिकों की महाबारी सुनते हैं ब्रंदावन माहात्म सुनते हैं तो वो कुछ और ही है इस उधेड़बुन में वो विचारा साध्धक कुछ निश्चे नहीं कर पाता क्या फाइक देखिए मोटे तोर तो पहले समझिए व्रंदावन धाम का अस्थान कैसा होता है वैसे तो दो ही तक्तों है हम लोगों के अतिरिप भाग्यों द्वा वजय जीशनीशा वजय का भोक्त्र भोग्यार्थ जूक्ता गववान वद्व में वाताया होता हो और सक्यम्प्रेदि ड्शे निश्वर्य और हो गई है तो माया और इश्वर यह दो छेत्र है अब छेत्रों में जाने वाले हम लोग है इसलिए में पॉइंट दोई कि एक वो हो कि सुप्रीम पावर परात परसर्व शक्तिमाल भगवान को परमात्मा को राम को कुष्ण को जो भी को और एक उसकी पावर माय और इन्हीं दोनों से संबध्ध सब कुछ जैसे माया के छेत्र में त्रिमलात्मिका माया होने के कारण तीन प्रकार के आईश्वर्ज बताएगे तीन प्रकार के भोग बताएगे तीन प्रकार के सामान बताएगे तीन प्रकार के व्यक्ति बताएगे साथ्पिक राजस तामस को नरकादी का स्वरूप बताया गया राजस को यह मानव लोक बताया गया और साथ्पिक को देव लोक बताया गया कि तीनों माया के अंडर में है इसलिए त्याज्य नगण्य है इसको छोड़ दीजिए आप चलिए आगे ईश्वरी राज्य में पहला स्थान है ब्रह्मत द्राव का जिसको आप लोग कईवल्य कहते हैं आपावर्ग कहते हैं मोक्ष कहते हैं एक द्रव है एक जलाशे है बहुत बड़ा उसमें वे आत्माराम पूनकाम परमनिश्काम योगीन रबलात्मा परमह उसे लोग लीन हो जाए उनको न सुख मिलता है न दुख मिलता है सुख दुख का भोगता अंतह करण भी नहीं होता केवल पर्सनेलिटी होती है सत्ता हो वो सक्ता मुक्त होती है मुक्त माने छूटा हुआ किस से छूटा हुआ बंधन से किस बंधन से माया के बंधन से माया का बंधन क्या है त्रिगुल का बंधन त्रिगुल के बंधन से क्या हुआ त्रिकर्म का बंधन हो गया उससे क्या रियक्षन हुआ त्रिताप हो गया इसे आप लोग पढ़ते हैं ब्रह्म हो गया अब इसके उपर चलिए इसके उपर आनंद जगत है देखिए दुख का जगत मैंने आपको बताया माया का आव्रम भुना लोका अकुल रावर्दुन और जुनुत ब्रह्म लोक परियंत माया का जिपत्ते हैं वहां दुख अशांती अत्रिफ्टी हपूल का इस माया की विकार का इसके परे मैंने बताया जहां दुख भी नहीं आनंद भी नहीं आएसी नुक्ति उससे परे आनंद का जगत पारंद होता है उस आनंद के जगत में अनंत लोक हैं लेकिन प्रमुख वाइकुल्थ लोग शाकेत लोग गोलो एक तीन प्रमुख हैं वाइकुल्थ लोग में आनंद ही आनंद है किनके आनंद में भी गईलक्षन का आंतर होता है आनंद में छोटा बड़ा नहीं हुआ करता ऐसा न सोचना न बोलना और ऐसा डिसीजन भी न होने पाए कि वैकुंत का आनंद छोटा है गोलो का आनंद बड़ा है ते रसिकों की बोलने की भाशा में तो सब कुछ आता है लेकिं उसका अभिप्रा यह नहीं है कि लिमिटेड है आनंद तो सीमित होता ही नहीं जो वही भूमा तक सुखम जो अनलिमिटेड हो अनंत हो वही आनंद है अतो बैकुंठ में भी अनंत आनंद है और अनंत काल के लिए किन्तु वहाँ आईश्वर्ज प्रधान भगवान का स्वरूप है आईश्वर्ज में रस्व का संकोच होता है बहुत ज्यान से समझें रस्व का संकोच है मर जाता है बंधन है यह समझिये किसे कहीं राजा हो और उसकी प्रजा हो तो प्रजा और राजा का जो संबंध होता है उसमें बहुत संकोच है दूरी है ऐसा संबंध उन भक्तों का भगवान से होता है बैकुंठ में जो शान्त भाव के उपासक होते हैं लेकिन रसिक लोग बैकुंठ तक के आनंद को या केवल बैकुंठ के आनंद को रस नहीं मानते क्यों को हाँ आईश्वर्ज ही आईश्वर्ज है उसमें रस नहीं है और मोटी अकल में घड़े की अकल में समझी है कि जैसे आप लोग आफिस में बैठते हैं जिस समय आप डाक्टर हो मास्टर हो इंजीनियर हो कलक्टर हो जो हो तो जिस प्रकार आप एक्टिंग करके सीरियस हो करके बैठते हैं ऐसा कुछ स्वरूप है महाविष्णु का यानि भगवान का जो वाइकुंठ में परमगंभीर तो आपको वह रस का संकोज खटकेगा इसलिए रसकों में शांत भाव को रस ही नहीं माना अब उसके आगे चार भाव बचते हैं दास्ती भाव सक्ज भाव बाठ स्लिवाव मादर जैद तो इं स्वकें चार भाव वे तीन भाव साेट लोक में मिल जाते हैं आज दास्तिवाव सक्जब बाठ सलिवाव हो जरसpower का म्याम का लोख है सौड़ो यह महाविष्टू का लोग बताया मैंने भैकुंद और राम का लोग बताया साकेप लेकिन माधुर जिभाव के रसके लिए गो लोग है अन्तिम रस जहां मिलता है लेकिन इन तीनों का अध्यक्ष एक ही है ऐसा न समझ लेगा कि यह महाविष्टू कोई और है राम कोई और है विष्टू कोई और है ऐसा नहीं है कि यह रस बैलक्षन जिसे लोगों का प्राकट होता है और यह प्राकट भी ऐसा नहीं है जैसे हमारे इस मृत्य लोग का प्राकट हुआ है हमारे लोग का तो आविरभाव तिरोभाव होता है यानि स्रिष्टी होती है फिर प्रले होता है फिर स्रिष्टी होती है उठ्थान पतन होता है लेकिन वैकुंठ साकेत गोनों का कभी प्रारंब नहीं हुआ और कभी प्रले नहीं होना है महत प्रकार का भूते हुए वुते तौंप समझिह एक प्रल il एक क्वरमान ट का महा प्रले अंधा लिंगे में भी दिकुर्व सागेक कई बोणो का प्रली नहीं हुआ करता कॉनित की बना था और ने कभी बिगड़ेगा अरे बिगड़ना तो इस संसार को भी नहीं है उसको इसको भी प्रकत होना और तिरोभाव होना है लेकिन माया विकारी है इसलिए इसमें परिवर्थन होता रहता है तो बैकुंठ साके कवरगो लोग उनका जप्ष अलग अलग नहीं तीन भगवान नहीं हुआ अगरते एक ही भगवान के ये तीन सुरूप है भक्तों की इच्छा नुसार जो जिस भाव का उपासक होता है जिस रूप का जिस अवतार का उपासक होता है उसको वह लोक मिल जा भाता है तो इस प्रकार इन तीनों में संकोच का सर्वथा अभाव दूरी का सर्वथा अभाव बो लोग में मॉरह वैवन दोफ में जो माधूर जिभाव है इसका विप्राहें चिष्का न्युक में के वल मॉक है कि दर के इस मुखाव में लेकिन साकेत लोक में और सब भाव है माध्र जभाव नहीं है डाइकुंठे में केवल शान्त भाव है, कि तो जो गो लोक में दाश्त भाव के महापुरुषई है, सक्ष भाव के है, बातस्ल भाव के है उनका भी अपना स्थान है किन्तो वहां भी संकोच दूरी है लेकिन ये ब्रिंदावन धाम केवल माधुर्जभाव का ही है भी नहीं यहां और भाव की गुन्याइश नहीं केवल माधुर्जभाव का जो प्रेम है गूती प्रेम उसी का धाम ब्रिंदावन है यही जीव का अ इसके आगे एक रस और है वह भी दिद्दादल में ही है किन्त वह जीव के लिए नहीं उसको भाभाव कहते हैं राधा भाव भी कहते हैं वह केवल राधा के लिए रिजर्ब सीथ हैं वह किसी जीव को न मिली थी न मिलेगी जहां तक जीव जा सकता है वह अंतिम्रस है यह गुंदादल रस तो इस गोलोक में बहुस्ते चीजें होगी हां सब चीजें है तो उन सब चीजों में बड़ा आनंद होगा हां होगा अच्छा जो गोलो यह से आप संसार में देखते है एक पेड़ है एक पहाड़ है एक नदी है एक आदमी है तो यहां आदमी सर्वों पर है उसके नीचे पशुपक्छी है उसके नीचे भिच्छों गयरा है को क्या एसे ही गोलोप में अस्तर है कि वहां भी कुरूप शुरूप दो सेक्षन है तो क्या वहां भी आनंद के अस्तरों में अंतर है कि एक स्वाभाविक प्रश्न है जो आपनों के मस्तिष्क में शायत कभी आये हो विचार्शीन हो नहीं ऐसा नहीं कि गोलोक में जो प्रिठ्वी है और जल है तेज है वायू है आकाश है यह पांच महाधूत आप संसार में देखते हैं वहां भी है पाचो नहीं होगा तो वहला कैसे हो ताम चलेगा लेकिन वहां में यहां में क्यांतर है वहां की प्रिठ्वी में अनंत आनंद है वहां के जल में अनंत आनंद है वहां के तेज में अग्मी में अनंत आनंद है तो क्यों यहां के प्रथिवी जलते जो बायू में अनंत-ानंत क्यों नहीं है यहां कि यहां के प्रथिवी जलते जो बायू आकाश अंथवा उनसे बने हुए पणारत जान दो जो आप पेड़ देखते हैं यह पेड़ किससे बना पृष्वी से बना ना इसकी जरुनी पृष्वी है तो पृष्वी जलते हैं यह पंच महाभूत तोरे हो या इसे बने हुए परार्थ हो बस संपूर संसार इनी दो के अंतरगत है पंच महाभूत या पंच महाभूत से बने पदार्थ यह आपका शरीर तक सब आ गया इसमें आपका मन भी आ गया उसी में यह आपका जो मन है अंतरण यह भी माया से बना है वो सुच्छ में है यानि आपको छोड़कर जो बचा आत्मा ने आत्मा वो पंचमाभूस से नहीं बने उसकी अलावा जो कुछ बचा वो सब का सब उसी पंचमाभूत माया के अंतरगत्य तो क्यों जी वहां पर गोलोक में पंचमाभूत जो होंगे वहां आनंद होगा और हमारे यहां आनंद नहीं है क्यों ज्यान दो बहुत खोपनी लगाओ ऐसा क्यों अगर आपके कि वहां भगवान है वहां भगवान है तो किसने आप जगागी यहां भगवान नहीं है प्रभू ब्यादबक सारभत्र समाना उटो यहां भी माने इस पंचमाभूत के एक प्रमाणू में भी तो सभसे छोटा टुकणः आप समझ सकते हों उसमें चाहेट भगवान का नोखो सरभत्र भगवान एक साव्याक्त है एक Всё तो क्यों जी जब भगवान रूपी आनंद सरवत्र एकसा व्याप्त है तो फिर गुलों के प्रिथिवी जलते वाई वाकाश और हमारे मित्र लोग के प्रिथिवी जलते वाई वाकाश में क्या अंतर हो सकता है अगर आप कहते हैं कि यहां जो भगवान व्याप्त है उसका अरुभो करने के लिए हम अधिकारी नहीं बने हैं अगर अधिकारी बन जाए तो हमको यहां अलंद मिलने लग जाए तो फिर ऐसे बोलोग में भी होगा क्योंकि सब बड़े-बड़े सिद्ध महापुरुशी वह यहां के पृष्वी जलते जिवाएवाकाश में नहीं ऐसा नहीं पूरी बुद्धी लगाओ पूरी इसको नीडावे खड़े हो जाओ इतना बना धुरुभाग दिनला हो अपने मस्तिष्क में यहां का पृष्वी जलते जिवाएवाकाश जो पाच्तत्म है उसमें भगवान व्याप्त है और यह पंच महाभूत माया का बना हुआ है यानि पंच महाभूत अलग पनार्थ है भगवान अलग है वो भगवान इ में प्राविशत ततन प्राविश्य सच सकत्याच्याववं रुब्तम चानुरुपत स्यूघ्यानं चाणुरुपवत इद्रवाथ इस लेकिन गोलग में वहां पृथ्वी जलते जिवाएवाकाश माया के नहीं बने है और उस में भगवान व्याप्त नहीं है फिर कहें कि बने जी अरे दोई चंप तो होता है आत कहते हैं ठुब and 500 का दूसरा क्फ़म ज्ञते हैं तो स्रीकृष्न ही पृठ्मी बने हैं और और प्रिष्न ऑने फिरी चि टेज बने और स्रीकृष्ण नहीं बाईू बने है since ुरी कृष्न ही आकासच बने यानि वहां का इतना भी सामान बोंपकिसी अलत पदार्थ से नहीं बना है कि स्रीकृष्णे ही सब कुछ बने इसलिए स्रीकृष्ण को देख रो जो आनंद मिलेगा वही कि पृठ्षिमि देखने जो मिलेगा पर यह त पर सेंट का वियंतर में कि जब स्रीकृष्ण नहीं बने तो फिर उस्य गुरंदावन के उस्य गोलों के भूखंड के कि एक रज कड़को एक धूलिके कड़को देखने में वही आनंद मिलेगा जो सद्ध वहा पुरुषों को रांग कृष्ण के दर्शन में आनंद मिलता है एक रत्ती भरका भी अंतर नहीं होगा तो यहां हमारे भ्रह्मांड में माया के लोक में सामान माया का है और व्याप्त भगवान है इस लिए जो भगवत प्राथ्थी कर लेता है वो सामान से अलग हो जाता है और सामान में जो भ्याव्त भगवाल है उसका अठाल करता है लेकिन लोग में सामान हे ही नहीं स्वेम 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 अलग है इसलिए कोई अलक का एक चुल्ज नहीं प्रश्ण नहीं पस्तित वर्ध नत्र शूर्ज वहां तो अनेर आओगा गोलों के नहीं सूर्ज है यह मेटीरियल शूर्ज नहीं सूर्ज नहीं लगता होगा नहीं है लेकिन स्री कृष्णे ही बने नेमा बिद्धितो भांत कुटो ये मगनी कमेव भांत मनभाद सर्वं तस्वासा सर्वं विद्धाति तक भासा ये ते सूर्जो ने सशान को न पावा कहा गीता तो एक अंतर आप लोगो ने समझा कि भागवान के लोग में कोई चीज माया की जाही नहीं सकती वलते हूं इसुरित से आप लोग जा सकते हैं थाहता हुए पीर आपका सरीर से तो आप माया के लोक मीं भी नहीं जा सकते है माया के लोग माया के मतलब माया के छेतर में एक सत्किक माया या के लोग होते हैं कि साथ्पक माया के दूंद पड़ते तो मोस्ट्रणों Ka cuadro bondon शरीर तो आएसा नहीं होता पिर कैसा होता है trabajar आप को क Cand Japan और यहां कि और कि फूर शरीड नहीं होता को अगर कोई देवतार असे घड़ा हो जाया आपि नहीं मिलें तो आप लोगों का शरीड फढ जाए सहने सकता उस सुख को कि है सुख लिमिटेड लेकिन आप नहीं जान सकते हैं लिए पड़े बड़े सुख क्या सहे लिए कि वह नहीं सहे जा सकते जेवताओं की आखो में पलक नहीं भनती देखिए उनके शरीर में कितना आईसी चमक होती है उस शरीर में नैचुरल क्यों उनको ज़रुरत नहीं होती कहीं लाइट लगी हो तो उसकी हेल्प से कोई सामान देखे उनका पैर जमीन पर नहीं छू सकता अगर यहां पर वो खड़े होंगे आपके सामने तो जमीन के ऊपर खड़े रहेंगे जमीन में टच नहीं कर सकता होंशली उनके शरीर से पसीना मल मूतर नहीं निकलता वे खाना नहीं खाते क्या खाते लेकिन यह मोटा मोटा खाना नहीं खाते जो आप लोग खाते रसकुल्ला वगएरा उनका खाना भी सूप्ष में है शरीर भी सूप्ष में है लेकिन एक जीव मिलती है आपसे क्या सुख दुख जैसे आपको मिलता है वह ऐसे उनको मिलता है आप पड़ोसी की कोठी कार वाले को देख कर रिशा करते हैं और कामना करते हैं ऐसे हमारी भी कोठी हो जाती हमारी भी कार हो जाती ऐसे वह स्वर्ग लोग वाले भी अपने उचे से लोग वालों को देख कर रिशा करते हैं अगर वो मिल वो हमको स्वर्ग मिल जाता महा जनात पहा सत्य आज जो लोग है एक के उपर एक आजवाब कर दुम मानस्टिक जगत जो उनका है दुख का आशांती का अत्रिप्ति का कामना का मनता का आशत्य का वहाप भी किज़रे कोई अंतर लुए नहीं एक परमान का भी अंतर नहीं शरीर का अंतर बहुत बढ़ा देखो यह स्वर्ग का शरीर जो है यही शरीर आपके शरीर से इतना विलक्षण है लेकिन है माया का वो शरीर स्वर्ग वाला भी नहीं जा सकता भगवान के लोग में नबैकुंठे में निफाकेट में नगो लोग में फिर वहां कौन जाएगा वहां माया का कोई सामान जाही नहीं सकता फिर क्या होगा जब आपको भगवत प्राप्ति हो जाएगी और भगवत प्राप्ति के बाद जब आप दो लोग जाएंगे इस शरीर को छोड़ करके तो आपको एक ऐसा शरीर दिया जाएगा जो शरीर माया का नहीं होता है भगवान का होता है उसी को दिव्य कहते हैं चिम्मे कहते हैं और एक नाम है उसकी भगवान का ही शरीर आपको नहीं जाएगा यानि भगवान के शरीर में जो जो बाते आप सुनते हैं पढ़ते हैं कि परमंस देखकर दिवाना हो गया वही बात आपके शरीर में हो जाएगी और वही मन भगवान वाला आपको मिल जाएगा वही बुद्धी आपको भगवान वाली मिल जाएगी यानि आप complete भग्वान बन जाएंगे तो भगवान में आप में अंतर क्या रह जाएगा जी अंकर रह जाएगा मैं सेवाथू पाती पाती मोरें यह भाव हो बना रहें बाती सब्सक्राइब जाएगा क्योंकि अगर एक सा लो तो फिर वह लोग क्या रह जाएगा तो मैया लोका मन प्रतों बंदगी हो जाएगा वहां यह गंदी चीज़ें नहीं जा सकती आपको भगवान दिव्द देह देंगे भगवधिये देंगे यह देंगे यानि इसलिक्ष्ण का विग्रह यहां भेजते हैं अनंत प्रह्मांद में अनंत महापुरुष भेज़े जाते हैं गो लोग से सदाय होता रहता है अनंत महापुरुष गो लोग से संसार में जाते जाते हैं तो जाते हैं है को थ्रेपा करने जाते हैं और फर एक के शरीर करते हैं दिबaste हैं प्राक्त शरीर वाले बाइब भगवत-प्राक्ति दिव्विश reason ओर 있지ach को को हुशत desafative को सकते हैं ऐसे ऐसए आवतार हमारे हैं मुए जो प्राक्त शरीर में rankons और शरीर यहीं छोड़ दिया है कुछ आवतार ऐसे भी हुए है लेकिन कुछ आवतार ऐसे हुए है जो दिब शरीर में आए लेकिन लोगों को प्राक्रत दिखाई पड़े और क्या कमाल कि दिब शरीर में प्राक्रत खाना खाया जा रहा है जिब शरीर में सारा प्राक्त व्योषार किया जा रहा है वह कि स्वर्ग के शरीर में भी कोई नहीं हो सकता हो और उनका शरीर सूक्ष में है लेकिन भगवान यहां आतर के जो को आप लोग पढ़ते हैं न सब कुछ खाते रहें सब कान करते रहें बिल्कुल हमारी तरह लेकिन शरीर है यह राज राज बना रहता है केवल सिद्ध महापुरु से ही जान पाते हैं और उनके पास एक पाव माया की उसी के बल पर यह सब इंपॉसिबिल असंभव संभव किया करते हैं जो बुद्धी में ना सके वह वर्त योग माया का होता है बस मोटी अकल में समझे रहो भगवत प्राप्ति तक काम देगा है मेरा वाक्त आपकी बुद्धी में जो समझ में ना सके जो आपके कि आप ही लोगों का ले सरस्वति प्रहस्पति तक समझ लेना जितने माया के इंडर में है उनका लाजित उनका तर्थ उनकी कॉमन सेंस उनका जो भी यह मिटीरियल एक्सपीरियंस है वह जहां न जा सके वह कार्ण योग माया का होता है समसार में दो विरॉधी बाते में होती लेकिन विरॉधी बाते होती है लेकिन योग माया से होता है यह अगर कोई तत्पक्य समझ ले तो फिर उसकी सारी वीमारी भगवान के पर चली जाए सब्सक्राइब यह जाए जो फोई तर्ग कोई शंकाने शन्काने क्यों किया कैसे क्या होगा जी इनके आसु भाजते थे ऐसा लिखा आए जै पतन अश्रू बिंदा भागावत में लिखा है जी भग्वान रोते थे आसु वहां करके क्यों जी आसु तो प्राक्ट शरीर में होते हैं जिब विशरीर में कहा खूर्मान सुमेदा हड़ी मज्या है जो वहां असु भेंगे स्रीकिस्निके इस इतने भी तर्किस प्रकार के आपके साथ फेल हो जाएंगे क्योंकि वो योग माया का कार्ज हो रहा है उनका तो वहां असंभों संभों होता है इसलिए भगवान की एक वी बात महापुर्श की एक वी बात आप समझ ले असंभों और अगर एक बात समझ लिया आप ले तो बड़ी भारी भगवत कृपाद गुरू कृपाद के ऊपर है कि आपने एक बात समझ लिए जनी दा एक में हूं और जब बहुत से लों कहा करते हैं हो कि बात समझ में नहीं आई क्या यही ने चीर्हण किया रास किया राम की जो बात आप शुप को शुःअ का परित्याग किया कमाल है कि आपने सारी बात पहुंच गए होंगे आकल के आप नहीं समझें अब नहीं समझें तो तुम ने तो भी यही नहीं समझा कि तुम हो कौन तुम्हारा शरीर क्या है और ये इंद्रियों के विशय क्या है ये तीन दाते ही तुमने इस समस्व की अनंत जल्व में तुम भगवान अगवान को क्या समझें तो अभी तुम्हारे लिए सप्न से भी और अधिक दूर है तो इस प्रकार गोलो या ब्रंदा बनवे कोई तक् किस्द्र के आतिरित्ट है ही नहीं एक ग्लीजन अहां उन उन थाय को नहीं वहां है तक्व और उनके उपासक है सब है और जितने उपासक है उनको दिजो पुछ मिला स्री criticism का मिला आ है इसलिए भी कम नहीं है सिरी किस्छन थे कभी तो भगमान ने जब यहीं इस अंकल्प किया कि मैं कुषती लगू भ în तरूं कि से करूँ अ गिरहां भी कमजोर है कि संकर्वी कमजोर है इसा अजय जिपाल है कि भी Right तो हमारे ब्राबर का कोई हो को जड्य कर सकता है तो हमारे ब्राबर कोन है वहापुरस है शरीर की शक्ति भी हमारे ब्राबर है उसके पास सब्सक्राइब जबर्दस्ति कंप्लेंट दायर करके और शाप दिल्वा करके नाटक्तिया इतना बड़ा तीन तीन अवता बहाना बना करके तो वह ब्रिंदाबन धाम है तो क्या ऐसे ब्रिंदाबन धाम में हम लोग बैठे हैं तो अगर ऐसे ब्रिंदाबन धाम में बैठे हैं हम लोग तो यह प्रश्नाता है कि क्या ऐसे ब्रिंदाबन धाम में कोई भी जा सकता है देखो गढ़ों के संसार में भी आप हर जगे नहीं जा सकते एक मामूल से आफिस में भी लिखा रहता है अब पर्मिशन नहीं है प्रभेश निशेद है अगर घुस गए तो ऐसे भी कुछ अस्थान है अमिलेटरी वगारा के जहां गोली मार दी जाएगी तो क्या यह जना उच्चस्थान अएसा है कटावट चले जा थास चले जा रहे विरुणदावन के पहले जैसे थे वह से घुस्त घुस्तने पर हुए अब बंदावन में रहे तो भी वैसे रहे बलकि बंदावन के पहले अच्छे थे गुरा गवा रहे आपनों जब आपनों घर से चले थे कलकॉत्टा बंबई कहीं से ब्रंदावन जा रहे हैं तो सुंदर भाव थे आपको ब्रंदावन जा रहे हैं भगवान का धाम है स्रीकृष्ण में वहाँ लिलाएं की थी नरक से छुट्टी पाके जा रहे हैं और जो बुंदाबन पहुंच गए कि और यहां मार्चिन कर लिया कहीं नटक पूरा कर लिया तो क्या पढ़ना मिकला अरे दस दिन हो वे हम को हमारा ओड्यापार खराब हो रहा हो थी क्या हुआ होगा हमारा बेटा उसकाएडमिशन नहीं हुआ था क्या हुआ हो गा पहुंच गए और चलना चाहिए चले साथियों से कहता है क्या हो राए जी यह इतने उच्छे अस्ठान में आकर कि यह कहां पहुंच गए और अगर कहीं ब्रंदावन के कुछ लोगों का संपर्क हो गया अरे राव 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 बड़े कतर ना गुलो गया तो हमारा वो करकत्ता बंब यह अच्छा है तो इसका मतले भी हुआ कि हम लोग जिस ब्रंदावन में आये हैं यह वो ब्रंदावन नहीं हो सकता क्योंकि उसे ब्रंदावन में प्रवेश्टों कमला तक को नहीं मिला था हमारी क्या इसियत है भगवान की अर्धांगिनी को नहीं मिला जिआ और अगर कोई यह कहेें यहीं व्रंदावन है वो आप लोगोंने आके दिखा होगा है यहां सेवा Coffee किज़ुयल नहीं की इसे कि वह अची लिए तो तो पाप प्यारास होता है क्यों ने जाए वह पकड़ पकड़ के लोगों को हाथ मेर्मान के फैक वाकुंदी देखो सब लोग अरंद मगन हो जाओ नहीं जी वह एक आदमी रह गया था कभी राद में तो पागल हो के निकला दरते ओंपागल होने से परमानन्द में पाग मज़ी वह अगर तुम्हारा लंच क्या है अगर तुम ढरते हो कि भगवान के बन जाए इसी मारे नहीं जा रहे हैं तो तो तुम्तनी क्यों आये थे भगवान से किसी का लाव न ही वा सेसे किसी का लाव न हुआ अवतारकाल में को अधु करा बजी थी हाँ बजी थी मुरली बजने पर गोपियां आए थी हाँ आए थी तो सब को नहीं चले आए गोपियों के पती भी तो थे क्या उद्वाहरे थे सब इस होगा वगया वगरा सभी है क्या बात है एक शीव लोग तक तो मुरली चली गई उसकी आवाद शीव लोग तक चली गई शंकरजी भागे चले आ रहे हैं पार्बती भागी चली आ रहे हैं और यहीं के रहनेवाले ठाड से सोरे या जाग भी रहे तो अपनी बीबियों को रोक रहे हैं इसका मतलब यह हुआ कि भगवान की मुरली में कुछ कमाल है कि वो जिसको जिसको चाहते हैं वो ही सुनेगा तो जिसको जिसको चाहते हैं वो ही सुनेगा का मतलब महापर सुनेगी रसिक लोग सुनेगी तो जब रसिक पहले ही से वो है तो प्रभगवान के अवतार लेंगे उनको रस्मिला ठीक है वो गोलोक जाएंगे वहां भी ठीक है यहां अवतार नहीं है तो भी उनको मिलेगा उनके लिए सब बराबर है जो कभिडा कासी मरे रामे कोन नहीं हो तो चाय ब्रिंदावन हो और चाय मगार हो सरवत्र श्यावसंदर को वह उसी प्रकारन हो करेंगे यह से गोलोक में तरते और अगर अधिकारी नहीं है तो प्रिष्णा वतार में भी आप पढ़ते हैं रोज कोई लाब नहीं हुआ किसी बड़े राक्षा से इसी ब्रज में असरी कि मजूद है है किसी की भावला ठीक कर दिया नहीं अरे नहीं किसी करने आखासर भकाश देनुकासर कंसाट खोपडासर तमाम सारे असुर मारे काहे को मारे वहिए यह सरी कृष्ण को देखकर भी आरे देखने कि आपके से देखन नहीं आलिंगन भी मिला एक पूतना ने चिप्ताया स्रीकृष्ण को बख्षस्थल में और मामूली चिप्ताना नहीं भगवान ने अपने मुख से उसके अस्तन के चूचुक को भी पिया इतना मधुरस पर्ष दिया लेकिन मार दिया क्यों वह भक्त नहीं बन गई हम नहीं जो अधिकारी नहीं है उसके लिए भगवान दीरो बटे सब्सक्राइब और चाहे यह भी कोई करड़ा अरे मान लो कोई महापुरुष्ट ने भगवान से बर्माना है भगवान हम आपसे बर्मानते हैं कि इस आदमी को इसी शरीर से गोलोग में खड़ा कर दिया जाए पंच महाभूत के शरीर से भगवान के लिए इंपॉसिबल नहीं कुछ भी यह भी समझे रहे ना उसी योग माया की शक्ति से पंच महाभूत के इसी शरीर से जुक्ति व्यक्ति को वह महापुरुष्ट गोलोग में खड़ा कर सकता लेकिन वहां वो क्या देखेगा और क्या अनुभोग करेगा इसका दिम्मेदार महापुरुष्ट नहीं है वहां जब खड़ा होगा यहीं पंच महाभूत देखेगा संसार वाला जैसे शरीपृष्ट नोके सामने खड़े हो करके उनके अवतार काल में लोगों ने पंच महाभूत का शरीक्रिष्ट में देखा इसे यहां के पेड़ हमारे आगरा शरी के तो है यहां के आद्मी पी जो है वह सो बसें यहां की गाय क्या होगा नास्तिक हो जाएगा आवतार काल में अगर क्रपालू कह दे या कोई कह दे कि यह स्रिक्ष्ण है तो जिससे कहेंगे वो नास्तिक हो जाएगा आवतार नहीं है या है हमको नहीं मालूम है तो स्रिक्ष्ण को हम भगवार मान सकते हैं बड़े आराम से क्योंकि हमें उसका उल्टा कोई फन नहीं दिख रहा है भी और जब स्रिक्ष्ण को देख लेंगे और दिब दृष्टी ह है नहीं अधिकारी है नहीं तो फिर हम अपना खोबड़ा खराब कर वेचेगे तो इसलिए हैं सबसे हट करके हमको एक पॉइंट पराना होगा कि हम अधिकारी बने अन्य था यह ब्रंदावन दिब्व्य है तो भी हमारे लिए ब्यर्थ यह प्राक्रत है तो भी हमारे वहां भेज दिये जाएंगे वह भी हमारे लिए दर्थ राम पिस्पी तो सामने खड़ा करके चिक्टा दिया जा हमारे वक्षस्तल में ओ भी हमारे लिए न कि अधिका कोई लाविए है की की हम लोग में आते हैं बर्णावन वार बार आते हैं एक हंकार लेके वापस जाते लोगों से कहते पुरते हैं व्रंदावन कहते हैं क्या हुआ वड़ा अनंदा है मैं पुसमस्ता हूं कि लाखों आदमी जो बिंदा दन में आते हैं उनमें सैकड़ों आदमी भी ऐसे ने जिनके आंद के आसू भाए हो लोगों मंद्रों में चक्कर लगाओ और आपने माटक करके चले जाओ सत्संग किया सत्संग करते तो फिर लोटके आते नरक कुंड में तो स्रीकृष्ण संग हो जाता सत्माने स्रीकृष्ण कि अधने आये हो स्रीकृष्ण के संग के लिए न तुम ने किया का है कि कमा कर दो ने क्या कहा था भगवाल के धाम में जा रहे हैं भगवाल के धाम की फीलिंग तुमको अगर दस दिल में दस से कंड को भी हो जाती तो जहां बैठे हो यहीं पर लोट के बेहोश हो जाते यहां श्याम सुंदर के चरण पड़े और हो आराम से घुम रहे हैं और आराम से बैठ रहे हैं तेजे बाते लिए एक अंगुची मिलती है किसी को एक करोड़ रूपए के हीरे की तो एक भिष्मंड़ा कितने प्यार से देखता है यह करोड़ की एक करोड़ और अनंत आनंद कंड क्रिश्न कंडर जहां पर चरण उनके पड़े सिर उनका पड़ा लोटे हैं वेस्वें उस्पृषिवी पर तुम बड़े आराम से चले जा रहे हुए तुम उसी प्रसिवी को मनें यह वाल गलत धोकार तो हमको ब्रंदावन आने का जो प्रियोजन होना चाहिए ये कि ये ब्रंदावन वही है ऐसी भावना बनाना और फिर उस ब्रंदावन के लाभ के लिए आसु बहाना जितने चन आपके आसु बहे वो ब्रंदावनाना सफल वर्ना ध्यान दो ब्रंदावन आने से हानी हो जाएगी लाभ तो दूर की बाद नथिंग से संफिंग अच्छा होता है जी अरे नथिंग संफिंग नहीं है या नामा पराध कमाके जा रहे हैं लोग इसमें इधिकार दिया तुमको मेंदवन भेजा हो ब्रंदावन में उसे जान PU और ऐसी भावन मना और तुम रहों9 कुछ तो कुछ लाब पाओ तब नथिंग से संथिंग कहो तो तुम तो उल्टा कर रहे हैं तुम तो भावना ही नहीं बना रहे हैं साधना से मतलबे दें तुमको भूबने से मतलबे दिर्ष्ट देखना है मुटीरियल आज मंदर में विहारी जी रंगनाज जी अब भगवान जी जूले में बैठेंगे दस लाग का जूला है वेक सेट का क्शोम युलाा जी आज तो लाकों आदमी आएगा क्यों आज तो ठाकुलगी कि जाकी क्या बढ़िया होका क्या क्याकी जाकी दस लाख रूपे से बढ़िया हो जाएगा व्य आप यह मेटीरियल जगत देखने मंदरों आप यह वाही जड़त है इस लिए तो आपक्त्ता देखना था अजी हमको किसी ने बताया थोड़े अपर कोई बतावे भी तो आपन तो अपने मनमारे ढंग से चलते हैं सद्वी करो मन की पहले तो अगर मांते भी है तो उसकी कुछ बात माल लेते कुछ अपनी मानते रहें आपने लगे तो आकिर हम भी तो अखल रखते हैं इस यह हमने किया अनाजिकाल सेफ्ट तत था दो हदार ने अनंत बार ब्रुंदा बनाए अनंत जन्म हमारे व्रंदावन में हुए यहीं मरें और लेकर कि मरने के बाद तो गोलोग मिली जाए यानि भगवान को ऐसा समझते हैं इंसान को भी नहीं समझना चाहिए एक अलपक के इंसान भी ऐसे दोखे में नहीं आता है कि सारे जीवन तो बात नकली चेक दिया करें और आशा करें के सावे असली मान लेगा और बैंक भुन नहीं रहा है रुपया दे नहीं रहा है तो आप भगवान से कैसे आशा करते हैं कैसी एक्टिंग करने से और आपको को लोग मिल जाएगा या पैदा होने मरने से मिल जाएगा आप ओ साधना करनी हो जो बहुत दुख हुआ आज जिस तरह से फ्यूतन कर रहे हैं आपने अपने फिर मुझे से कहते हैं महराज जी ब्रंदामन चलिए क्या चले बंदामन आप लोग को परवा ने इतने उच्छ प्रवाज बैठ करते हैं यह फोपड़ी आपति यह गुमान आपका है क्या है रूप में आप कामदेव हैं ना आप अईश्वर्दी में इंद्र हैं नधन में कुबेर हैं ना बुद्धी में व्रहस्पति हैं जबकि यह भी सब पिचारे नगण में और फिर भी आहंकार है नहीं कि हमको कोई आंकार नहीं तो आशू करति नाम के ऊपर कोई रीजन नहीं हो के वने इस पांपार लापरवाही कौन रूप ध्यान करें ना धना सब्क्राइक ना क्या करें कि क्या गणा शादा रहे क्षिव को सुना रहे या कि महापुरुष्पपकर समझते भगवाल को ना समझते एक बळीहार जाएगा आपके ये घंधर्द्ध कि अरे यह आ आपके गाले में क्या कमाल है कि रेक रहे हैं कि हमको प्रतिक छण कि यह फील करना चाहिए है इतना बड़ा सवभाग बिला किसी सुकृत के लिए यानि क्रपा से मिला भगवत क्रपा कैसे हो गई नहीं आप पुझाज कर सकते लेकिन हो गई या आप आ गए हैं और एक रात को आए हैं एक दिन को आए हैं एक महीने को आए हैं तो आपको इसकी इंपॉर्टेंस इसका महत्वर अपनी भुझ्जी से आखना चाहिए अर परसेंट को आखिए कुछ तो चलिए कि आए चले गए बिना आशू के लज्जित की अधान को अपने गुरु को इसके आदेश को और आत्म हत्या के पाप से जुक्त हुए आत्म हन गति जाए आत्मा का सर्वना शुक्त कर रहे हैं आप कि सब कुछ बनाओ बन गया क्या बन तो कभी भी महापुरुष बनने के बाद जब सोचेंगे क्यों जी कि भारत मर्ष में जन्म हुआ मनुष्य बने और मनुष्य बनने के बाद कि संस्कार को हो वगवत्रिपा को हो सही रास्ता बताने वाला मिल गया और बिंदाबन धाम भी पहुँच गये और संसार से निश्चिंत हो करके संक्रितन भी प्रारंब हो गया लेकिन हम किस प्रकार अपने को भगवान से प्ठक रखे रहें सावर्हानी के साथ हबर्दार स्रीकिष्णी के तरफ जाना मत क्या बुंदाबन हो चाहे जारे दिव गोलों को कि कितनी बड़ी ला परवाई कितना बड़ा पराज है अब कौन सी कृपा इसके आगे और होने वादी है अगर आपके वहीं क्रिपा ओर हो जाए कंसी वो जो जिब शक्ती है जो आप कहने योग मया दिव चिन में तो वो दे दी जाए जगन को बाबाजी दे ले तो क्यों जी अगर भीना हमारे अधिकारी बने कोई बाबाजी ओदे सकने की छमता रखते तो क्या अनाधिकाल से अब तो कोई बाबा जी नहीं हुए विश्वूर या बाबाओं के जो परम बाबा भगवान है वही कर देते ऐसा उनके लिए क्या बड़ी बादी बाबा बनालेंगे दुरूर्टी क्या है उत्तों सब्सक्राइब करो और कोई मार्ग नहीं है अनंत कोटिकल्प तक तुमने बुद्धी लगाई कि बस यही नहीं मानेंगे बाकि सम्मानेंगे अनंत कोटि जर्म में हम लोगों ने एक जिद्ध की आय भगवान आय संत तुम दोनों ने जो बार बार हमसे कहा यह शुद्ध आशु बहाने से ही काम बनेगा बस इसको नहीं मानेंगे बाकि चारोधाम में जाएंगे मार्चिन करेंगे पास करेंगे बाबाओं के चर्णो में लोट जाएंगे भेट देंगे बड़ी-बड़ी हम गुरुओं को लेकिन आशु नहीं बार है तो यह भी नोट कर लो कि अनंत कोटि स्रीकृष्ण और उनके जन आपके बगल में लटका दिये जाए तो भी आपको जीरुबट तो में अगर आप जहते मजिद ने छोड सब्सक्राइब करना है अपना अहंकार मनना है जब ठीक ठीक फील करेंगे अरे वन पर्सेंट करेंगे तुब पर्सेंट लाब होगा कुछ तो करें कि हम पम्रे में बैठेए बैठे बड़े ध्यान से नोट कर रहे हमें क्या हो रहा है कि इतन हुआ है जी आए लिए बाहर में और चायवाद पी रहें होंगे अभी आते होंगे जो टंकी करेंगे को कोई खेल होगा यहां सरकस का क्या देखना चाहिते हैं आप महराजी आप क कोई यहां अच्छोड सोब बच्चे रास करते हैं तो क्या सुनना चाहते हैं जो करना है आप करने के लिए भळ wording दाउल सिंद्द में तो कि यहां मुझे बूलने के लिए कर आएप सदुण के लिए लेकिंस बहुत दुखे हो करना पड़ा कि आप लोग क्या कर रहे हैं इस किससे बड़ा कर रहे हैं तो मैं आप लोग को ला करके यह बंदाबन का अपमान कराओं अच्छा है अपना जो नाटक करते हैं जिस तरह से की दिए कि इस प्रकार अगर आप लोग ठीक ठीक अपनी गलती मान करके और विद्धाबन में दिप ब्रंदाबन की भावना बना करके आशु बहाएंगे तो जो जो अंताकरन की शुद्धी होगी जो जो हलका हलका आभास होगा प्रत्यक्ष नहीं आभास होगा और जब अंताकर शुद्ध हो जाएगा सेल्थ परसेंट तब दुरू कृपा से वो दिव्ध विष्टी दिव्ध दर्शन का लाव वो दिव्ध प्रेम का दान वगयरा वगयरा जो अंतिम गती है वो प्राप्त होगी इसलिए मेरी यही प्राठ्णा है आप लोगों से कम से कम आज की रात को आप लोग ठीक से अपने को पास के अस्थान पर रखकर मोसमकौन पुटिल खलकामी के अस्थान पर रखकर भगवान के आगे रोकर आशू बहा कर साधना कर ले तो हमको भी खुशी होगी और हो सकता है जो मैं दो हप्ते के अंदर ही आपको बड़ा सस्थन दे सकता हूं और बरसाने का जो मैंने बहुत बर्शों से नहीं दिया है लेकिन अगर आप लोग यही लाटक करेंगे तो फिर मैं किस आशा से आपको इससे बड़ी चीज दूँ जब सबस्ते हैं तो आपके साम में कोई बड़ी चीज रखना भी उपास की बात होगी अब आप लोग ठीक ठीक संक्रितन करें इससे मुझे भी खुशी होगी और आपका विलाब होगा और भविश्य में वीडियो मैं सोच रहा हूं एक दुशेश रस वाले कार्डिक्रम के लि तो ठीक है मेरा कोई बसथ नहीं चूरी आप सोच सकते क्या बखबख कर रहें अभी तक वैसे करेंगे अच्छा वैसे करो और बिल्कुल नगदर उल्टा करो सभी कुछ समर्थ है जीव करने में भगवान हो महापुरुष समर्थ नहीं है लेकिन आप तो समर्थ है आप कहेंगे उल्टी बात करने हैं उल्टी नहीं में भी कुछ सीधी कर रहा हूं आप भगवान के सरनागत हुए महापुरुष के सरनागत हुए वो बंद गया वो आपके योक्षेम को बहन करेगा करना पड़ेगा लेकिन आपने छोड़ दिया महापुरुष को छोड़ दिया भगवान को यह आपके हाथ में आपको इतनी आदादी है भगवान को आदादी और अगर हम नहीं चाहिते हैं नहीं करते हैं तो आप लोग इस पर गाड़ाई से विचार करके और संक्रितन की दिये जीवन के भर्षों में कट्पा एक छड मिले हैं सवभाग्य के इनको कांग में ले लिए और आपका आपना स्वार्थ है अपने स्वार्थ की शिद्धी के लिए कोई एहसान नहीं है कि आप लोग मेरी बात मान रहे हैं तुम्हेरे उपर एहसान कर रहे हैं कि अच्छी बात है जब बार बार सुलो मान लेते हैं मेरे लिए आप मान रहे हो ऐसी बात नहीं है अपने मतलब के लिए आप मालने लेकिन अगर आप फिर भी कहते हैं नहीं जी हम तो आपके आप से कुछ प्यार करते ही है और आपको फुशी होना है मेरे रोने से ही कि चलो भाई भी वही कर देंगे तो अगर आईसा ख्यालों कि लोग को भी मंजूर है अब इहसान मानें आपका पहुत बहुत मानेगी जितना इहसान हम आप लोग के आशुका मानते हैं उसे आप लोग नहीं समझ सकते बरतमान का जिए तो कभी समझेंगे भविश्च वाइए अब आप लोग तारंदीगे सं ये रुन्नावन भिहारी लालगी